हेलो फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट आर्टिकल हमारा H nine N two vaccine के बारे में। तो जनरली आपको मैं ये आर्टिकल बताऊं तो हम ये बोलेंगे कि जनरली चिकन में जो है एक वायरस देखने को मिलता है, जिस वायरस का नाम क्या है H nine N two virus, ठीक है। तो इस वायरस को जो है वो टैकल करने के लिए, ठीक है, ताकि हमारे जो चिकन्स हैं उनको बेसिकली जो है बचाने के लिए ये एक वैक्सीन जो है वो डेवलप की गई है। तो हम ये बोलेंगे हमारी फर्स्ट इंडिजिनियस वैक्सीन है जो कि डेवलप की गई है इस वायरस को से फाइट करने के लिए। तो हम बोलेंगे ये जो हमारी वैक्सीन है ये जनरली हमारे जो स्टैंडर्ड्स हैं मार्केट के, चाहे वो इंडिया के हो चाहे अब्रॉड के हो, उसको मीट करती है। और हम ये बोलेंगे कि ये बेसिकली जो वैक्सीन तैयार की गई है ये लो पैथोजेनिक इन्फ्लुएंस वायरस के लिए की गई है, ठीक है। एक होता है हमारा हाई पैथोजेनिक इन्फ्लुएंस वायरस, ये वैक्सीन उसके लिए नहीं है, ये लो पैथोजेनिक इन्फ्लुएंस वायरस जो है ये उसके लिए वैक्सीन वैक्सीन जो है वो तैयार की गई है, ठीक है। तो हम ये बोलेंगे कि जो फार्मर्स की इनकम जो है वो कम हो रही थी, क्योंकि ऑब्वियस है चिकन जब मा, आ, मारे जाएंगे तो ऑब्वियस है फार्मर की इनकम जो है वो कम होगी, पोल्ट्री फार्म में जो है वो इनकम उनकी कम होगी, तो इसलिए उनकी इनकम को इंक्रीज़ जो है वो किया जा सकता है इस इनिशिएटिव से, ठीक है, इस मेडिसिन से, इस वैक्सीन से। तो वही देखा बेसिकली इकोनॉमिक लॉस उनका अब रिड्यूस होता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो ये हमने देख लिया हमने H nine N two vaccine के बारे में। अब नेक्स्ट आर्टिकल जो है आपसे मैं डिस्कस करूंगा वो डीमोनेटाइजेशन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ठीक है, थोड़ा एनालिसिस है इसमें, थोड़ा ध्यान से समझना इसे। अगर डीमोनेटाइजेशन की बात करें तो आपको पता है डीमोनेटाइजेशन कब हुई थी, वही आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को, ठीक है। तो बेसिकली पांच जज का केस था, फाइव जज बेंच केस था। तो उसमें चार जजेस जो थे वो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट के ही फेवर में थे, लेकिन एक जज जो थे वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अगेंस्ट थे, ठीक है। अब वो क्या अगेंस्ट थे वो आप जब आर्टिकल समझोगे आपको समझ आ जाएगा। देखो सुप्रीम कोर्ट में बेसिकली फाइव जज का बेंच है, ठीक है। तो हम ये बोलेंगे इसको आप वन प्लस फोर करके चलो, ठीक है। एक जो है वो अगेंस्ट है गवर्नमेंट के, चार जजेस जो है वो फेवर हैं गवर्नमेंट के, ठीक है, कि जो गवर्नमेंट ने स्टेप लिया डिमोनेटाइजेशन का वो ठीक लिया, ऐसा फोर जो फोर जजेस है उनका कहना है, ठीक है। तो देखो बेसिकली हम ये बोलेंगे कि जो चार जजेस हैं वो क्या बोलते हैं, वो ये बोलते हैं कि कोई फ्लॉज नहीं था, ठीक है। जो डिमोनेटाइजेशन प्रोसेस किया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा उसमें कोई गलती नहीं थी, वो बिल्कुल ही ठीक था, ठीक है। उसमें क्या किया गया था, हमारे पाँच सौ के जो नोट थे और हमारे हज़ार के नोट थे उनको डीमोनेटाइज कर दिया था, उनका जो लीगल टेंडर है वो हटा दिया गया था, ठीक है। लीगल टेंडर बेसिकली क्या होता है, लीगल टेंडर होता है कि जैसे कि सपोज़ करो आपके पास टू, जैसे सपोज करो टू हंड्रेड रुपीज़ या हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है, कोई भी करेंसी है आपके, हंड्रेड हो, टेन रुपीज़ हो, ट्वेंटी रुपीज़ हो, हंड्रेड टू हंड्रेड हो, कोई भी हो, ठीक है। आप क्या करते हो, आप किसी से कोई सामान लेते हो, ठीक है, सामान लेते हो, आप उसको सामान लेकर उसको पैसे देते हो, ठीक है। जब पैसे देते हो वो जो दुकानदार है वो आपके पैसे को इग्नोर नहीं कर सकता, वो रिजेक्ट नहीं कर सकता, ठीक है। उसको वो पैसे जो है वो लेने ही होंगे, ठीक है। वो क्यों? क्योंकि करेंसी को जो है लीगल टेंडर मिला हुआ आरबीआई के द्वारा, ठीक है। वहाँ पे आप देखना, वहाँ पे लिखा भी होता है नोट के ऊपर आरबीआई ने, ठीक है। तो वहाँ पे प्रॉमिस टू बेरर करके ऐसे लिखा होता है ना, देखना ध्यान से, हर एक नोट पे लिखा होता है। तो ये होता है कि आरबीआई इसमें बोल रहा है कि ये बंदे को कि आप ये ले सकते हो, ठीक है, इसमें मेरी गारंटी है, ये लीगल है, ठीक है।
तो इसलिए बेसिकली इसको बोलते हैं लीगल टेंडर। लेकिन अब जब डिमोनेटाइजेशन की गई, उसमें 500 का जो नोट है और हज़ार का नोट है उसका लीगल टेंडर को रिवोक कर दिया गया, यानी कि अब ये 500 का नोट जो है ये वैलिड नहीं होगा, हज़ार का नोट जो है वैलिड नहीं होगा, अब नई करेंसी जो है वो छपेगी, ठीक है। तो ये बेसिकली जो है ये डिमोनेटाइजेशन प्रोसेस जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो है वो किया गया था। अब जो चार जजेस हैं वो बेसिकली बोलते हैं कि इसमें कोई फ्लॉज नहीं है, गवर्नमेंट ने जो भी स्टेप लिया बिल्कुल ठीक डिसीजन लिया है, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट, ऐसा बोला जाता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया था, जब ये स्टेप लेने लगी थी उस समय आरबीआई से जो है वो डिस्कस, डिस्कस जो है वो किया था, ठीक है। छः महीने से डिस्कशन जो है आरबीआई के साथ जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की चल रही थी, तो इसमें कोई भी जो है वो गलत स्टेप नहीं है, ऐसा चार जजेस का कहना है। लेकिन अगर हम बात करें जो एक जज था हमारा, ठीक है, उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ बात की है, उन्होंने बोला सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी मनमर्जी की है, ठीक है। उन्होंने आरबीआई से बिल्कुल नहीं पूछा, उन्होंने अपनी इच्छा के अनुसार सेंट्रल गवर्नमेंट ने डीमोनेटाइजेशन जो है वो कर दी है, ठीक है, ऐसा इनका कहना है, ठीक है। चलो अब ये देखते हैं कि डीमोनेटाइजेशन अगर हम देखें ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये पहले भी जो है वो हो चुकी हुई है, ठीक है, ऑलरेडी टेकन प्लेस, ठीक है। तो हम ये बोलेंगे कि कब कब हुई थी, 1946 में डीमोनेटाइजेशन हुई थी, जब आरबीआई ने डीमोनेटाइज किए थे एक हज़ार का नोट और दस हज़ार का नोट, ठीक है। फिर हम बात करते हैं, फिर 1978 में भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने डीमोनेटाइजेशन की थी, ठीक है, हज़ार का, यही पाँच हज़ार और दस हज़ार, ठीक है, ताकि ये किए गए थे ताकि हम क्या कर सके, ब्लैक मनी को कर्व कर सके, टैकल कर सके, ठीक है। क्योंकि जनरल डीमोनेटाइजेशन को करने के मेन एम या ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं, देखो ये ऑब्जेक्टिव होते हैं। पहला तो ये कि डीमोनेटाइजेशन जो करप्शन है मार्केट में वो कम हो सकती है, ठीक है। फिर उसके बाद देखा हमने कि टेररिज्म जो है उसको टैकल किया जा सकता है, ठीक है, क्योंकि टेररिज्म में जनरली जो है ये पैसा जो है वो इस्तेमाल किया जाता है जो भी ब्लैक मनी का जनरेट होता है, ठीक है, तो इसलिए टेररिज्म जो है उसको टैकल किया जा सकता है। फिर हम बात करते हैं कि जो फेक करेंसी हमारी नकली जाली नोट जो छपते हैं उसको हम कम कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद देखा हमने कि कम भी नहीं बोलेंगे, एलिमिनेट ही कर सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं, ठीक है। फिर हम बात करेंगे कि इम्प्रूव डिजिटल ट्रांजैक्शन, हमारा डिजिटल ट्रांजैक्शन में भी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कि इरेडिकेट ब्लैक मनी, जो ब्लैक मनी काला धन है उसको भी हम इरेडिकेट ख़त्म कर सकते हैं, ठीक है, इससे। तो ये कुछ ऑब्जेक्टिव्स या एम्स है हमारे डीमोनेटाइजेशन के, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल के ऊपर आओ, नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं हम। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा Croatia enter into Schengen zone. तो बेसिकली इसमें यही बोला गया है कि क्रोएशिया बेसिकली एक हमारी कंट्री है, ठीक है। तो ऐसा माना जाता है कि आ, हम ये बोलेंगे कि फर्स्ट जनवरी 2023 में यही क्रोएशिया ने जो है वो स्विच ओवर कर दिया है किसमें, यूरोपियन की करेंसी यानी कि यूरो में, ठीक है। तो हम ये आपको पता ही होगा यूरोपियन यूनियन जो है ईयू, उसमें कई सारे हमारे यूरोपियन नेशंस हैं, ठीक है। कुछ हमारे यूरोपियन नेशंस ऐसे हैं जिन्होंने अपनी जो नेशनल करेंसी है उनको ख़त्म करके वो शिफ्ट कर गए हैं यूरो में, और ऐसी कंट्रीज़ जो है यूरोपियन यूनियन की, उन कंट्रीज़ को हम यूरो एरिया बोलते हैं, ठीक है, या यूरो जोन बोलते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ है। अब ये जो क्रोएशिया ये भी उस यूरो एरिया या यूरो जोन वाली जो कैटेगरी है उसमें आ गई है। वो क्यों? क्योंकि इसने अपनी जो नेशनल जो उसकी अपनी वो थी, क्या कहते हैं, अपनी जो करेंसी थी इसकी नेशन अपनी अपनी करेंसी थी जो, ठीक है, नेशनल करेंसी थी, उसको इसने अब क्या कर दिया, अब उसको रिमूव कर दिया। और उसकी जगह इसने किसको एक्सेप्ट किया है, इसने यूरोपियन यूरोपियन यूनियन यूरोपियन कंट्री जो है बेसिकली यूरो जो है करेंसी, ठीक है, यूरोपियन करेंसी, उसको बेसिकली इसने जो है एक्सेप्ट कर लिया। अब ये भी क्रोएशिया भी जो है वो भी यूरो एरिया या फिर आप बोलो यूरो जोन के कैटेगरी में जो है वो इन ऐड हो गई है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं क्रोएशिया ने ज्वाइन कर दिया, साथ में फ्री शेंजन जोन को भी ज्वाइन कर दिया है। अब फ्री शेंजन जोन बेसिकली क्या होता है, अब देखो सपोज करो ये हमारी कुछ कंट्रीज़ हैं, ठीक है, ये यूरोपियन यूनियन है, यूरोपियन यूनियन में ऐसे आपको पता कई सारी कंट्रीज़ हैं। सपोज करो ये मैं यहाँ पे चार कंट्रीज़ ले लेता हूँ, country one, country two, country three, country four, ठीक है। अब आपने वीज़ा लिया हुआ है, अब वीज़ा से आप कंट्री वन से टू में जा सकते हो, ठीक है। अब आपको फिर से टू से थ्री में जाने के लिए नया वीज़ा अप्लाई नहीं करना है, आप वही जो आपने वीज़ा एक लिया हुआ उससे आप वन से टू में भी जा सकते हो, टू से थ्री में भी जा सकते हो, थ्री से फोर में भी जा सकते हो। ऐसे करके आप कई सारी कंट्रीज़ में जो है यूरोपियन यूनियन के अंदर जो आती हैं उनमें आप जा सकते हो, ठीक है, विदाउट अप्लाई एनी वीज़ा, ठीक है, बस आपको एक ही बार अप्लाई करना है। तो ये बेसिकली जो बोला हुआ है, ऐसे जो हमारा जोन है, ये देखो ये पूरा जो जोन मैंने जो रेड से हाईलाइट किया है, ठीक है, ये जो मैंने रेड से हाईलाइट किया है, ये पूरे जोन को हम क्या बोलेंगे, इसको हम शेंजन जोन बोलेंगे या शेंजन एरिया बोलेंगे हम, ठीक है। तो उसके बाद जो वीज़ा अप्लाई हुआ हमारा एक ही बार, जो सारी कंट्रीज़ में हम आ, मतलब कि जा रहे हैं यूरोपियन यूनियन के अंदर, तो ऐसे हम वीज़ा को क्या बोलते हैं, शेंजन वीज़ा बोलते हैं, ठीक है। तो ये वही चीज़ है। फिर अब वही चीज़ बोली गई, यूरो एरिया क्या होता है वही बता दिया, यूरो जोन बोलते हैं। अब बेसिकली हमारी यूरोपियन यूनियन की कई मेंबर स्टेट्स हैं जिन्होंने क्या किया है, आ, मतलब कि हम बोलेंगे रिप्लेस कर दिया अपनी नेशनल करेंसी को, अब यूरो को अडॉप्ट कर लिया है, ठीक है। तो ऐसी कंट्रीज़ को हम क्या बोलते हैं, यूरो कंट्रीज या यूरो एरिया, यूरो जोन बोलते हैं, ठीक है। अब हम बात करें हमारी ऐसी सताईस में से बीस कंट्रीज़ हैं यूरोपियन यूनियन के अंदर, सताईस कंट्रीज़ हैं, उनमें से हमारी ट्वेंटी कंट्रीज़ ऐसी हैं जो कि हमारी हम बोलेंगे कि जिन्होंने यूरो को एज ए नेशनल करेंसी अपनी बना ली है, बना लिया हुआ, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल देखो, नेक्स्ट आर्टिकल हमारा ई स्पोर्ट्स के बारे में। तो ये बेसिकली बोला जा रहा है कि हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने जो है आ, हमारे कुछ रेगुलेशंस लगाए गए थे हमारे ये ई स्पोर्ट्स के ऊपर। ऐसा बोला जाता था कि जो हमारे जो कुछ गेम्स होती है जो हम खेलते हैं ना, जैसे हम प्ले स्टोर से कई सारी गेम्स को जो है वो डाउनलोड करते हैं और फिर अपने मोबाइल में खेलते हैं, ठीक है, हम अपने लैपटॉप में भी कई सारी गेम्स वगैरह खेलते हैं, वो इस टाइप की जो गेम्स होती हैं, ठीक है, जो लोग खेलते हैं उनको बेसिकली जो है वो एक दर्जा वगैरह जो है वो नहीं मिला हुआ था कि स्पोर्ट्स का, ठीक है। अब ये बोला जा रहा है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने बोला है कि हमें अपने जो रेगुलेशंस है उनको अमेंड करने की ज़रूरत है, ठीक है, जो बेसिकली हमारे ई स्पोर्ट्स को जो है वो गवर्न करते हैं। ऐसा बोला गया है कि ये जो हमारे अब गेम्स होंगी जो हम ऑनलाइन खेलते हैं, ठीक है, जो डाउनलोड करके हम प्ले स्टोर से खेलते हैं मोबाइल में या कंप्यूटर में, तो वो बेसिकली उन गेम को भी जो है एक ऐसे जो बाकी स्पोर्ट्स होते हैं, ठीक है, कोई भी आप स्पोर्ट्स देख लो हमारे क्रिकेट वगैरह, फुटबॉल, ठीक है, दौड़ना वगैरह जो होते हैं, रेसिंग वगैरह, ठीक है, रेसिंग कार्स, ये स्पोर्ट्स हैं बेसिकली। तो इनको एक स्पोर्ट्स का दर्जा मिला हुआ ना। वैसे बोला गया है कि अब हम क्या करेंगे कि ये जो इस टाइप की ऑनलाइन गेमिंग लोग खेलते हैं डाउनलोड करके, ठीक है, या विदाउट डाउनलोड, तो इन गेम्स को भी हम क्या करेंगे, एक आ, मतलब कि हम इसको एक स्पोर्ट्स का दर्जा देंगे। तभी बोला गया कि ई स्पोर्ट्स जो है, इलेक्ट्रॉनिक स्पोर्ट जो हम ऑनलाइन खेलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मतलब कि जो हम इलेक्ट्रॉनिक यही मोबाइल या कंप्यूटर में खेलते हैं, इस टाइप के जो स्पोर्ट्स हैं उनको हम क्या करेंगे, दर्जा देंगे मल्टी स्पोर्ट्स में, ठीक है। तो उसमें इसको भी हम ऐड करेंगे। अब ये बोला गया है, तभी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने रिक्वेस्ट की हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर को और मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो है उनको बोला है कि आप क्या करो, ई स्पोर्ट्स को ऐड कर दो मल्टी स्पोर्ट्स में अब, ठीक है। तो ये बोला गया है। तो उसके लिए हमें क्या करने पड़ेंगे, जो पहले रेगुलेशंस लगाए गए थे हमारे ई स्पोर्ट्स पे उनको अमेंड करना पड़ेगा। तो वही देखा प्रेसिडेंट ने बोला रूल्स को अमेंड करो, ठीक है, जो ई स्पोर्ट्स को गवर्न करते थे उस रूल्स में हम ये डाल दो कि ये जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक स्पोर्ट्स हैं उसको भी हम मल्टी स्पोर्ट्स में ऐड कर रहे हैं, ठीक है। और उसके हम बात करें कि अभी ये जो हमारी ई स्पोर्ट्स है इसको रेगुलेट कौन करेगा, इसको चलाएगा कौन, गवर्न कौन करेगा, ठीक है, इसको हमारी स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री नहीं करेगी, ठीक है, इसके लिए हमारी मईटी ही काफ़ी है। वो क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, तो ये जो हमारे खेलते हैं गेम्स वगैरह, ठीक है, मोबाइल में या लैपटॉप में, ये भी क्या इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है, उसी में के ही हेल्प से खेलते हैं, ठीक है, तभी जो है ये मिनिस्ट्री जो है इसको रेगुलेट करेगी, गवर्न करेगी।